नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सौरभ है और नवरात्र के शुभ अवसर पे मैं आपको ले चलता हूँ पटना में 90s वाली Durga पूजा में, जो हम सबके बचपन की Durga पूजा हुआ करती थी, उसका एक छोटा सा परिचय आपके सामने पेश कर रहा हूँ। कलकत्ता के बाद हमको लगता है पटना का Durga पूजा सबसे धूमधाम से होता है। लास्ट टाइम Durga पूजा में पटना में कब थे ये तो याद भी नहीं। एक्चुअली Durga पूजा का नंबर होली, दिवाली, छठ वगैरह के बाद ही आता था बिहारी लोग के कैलेंडर में। अब छुट्टी लेना है तो 20 दिन बाद दिवाली का ले लेंगे, उसमें छठ भी लपटा जाएगा। Durga पूजा में कौन घर जाएगा? Durga पूजा का असली क्रेज समझिए कि स्टूडेंट लाइफ में ज़्यादा था। एक तो दबा के छुट्टी मिलता था स्कूल कॉलेज में, उसके ऊपर घूमने फिरने की पूरी आज़ादी। हमारे कॉलोनी में भी पुरानी पानी टंकी पे दुर्गा जी का पंडाल लगता था, पटेल युवा मंच के होनहार नौजवानों द्वारा। खूब चंदा उगाही होती। क्या डैडी डॉक्टर का घर है, सिर्फ इक्यानवे ही रुपया दिए हैं। तो इक्यानवे रुपया कम है जी, बाकी घर से भी लो जाके। साल दर साल दुर्गा जी का पंडाल भी बड़ा होता गया और पटेल युवा मंच का इंक्रोच्ड लैंड पे बनाया हुआ ऑफिस भी। ज्यादातर नौजवान लोग फोसला यानी frustrated one sided lovers association के मेंबर थे। इन सभी रांझनाओं की सोनम कपूर सब खूब सज धज के निकलती थी अष्टमी या नवमी को। पटना में उस समय लड़कियां समझिए कि सिर्फ पढ़ाई यानी स्कूल या ट्यूशन के लिए ही घर से निकलती थी, विदाउट मेकअप, नेचुरल ब्यूटी में। Durga पूजा में मगर उनको चांस मिलता था एकदम तैयार होकर निकलने का। सारे फोसलाज की मनोकामना पूरी हो जाती थी इस त्योहार में। Durga पूजा वैसे तो नौ दिनों का त्योहार है, मगर असली शुरुआत होती है छठे दिन के बाद। समझदार लोग सप्तमी तक ही सजावट देख लेते और फिर परिवार के बाकी लोगों को गाइड करते। अलंकार का देवी जी मत मिस कीजिएगा ठाकुरबाड़ी रोड में, एकदम असली जेवर डाले हुए हैं, प्योर गोल्ड का। और आर ब्लॉक का पंडाल आप मूर्ति के सामने तो पूरा समझिए बंगाल फेल है। अष्टमी और नवमी को शाम में घूमने की हिम्मत जिगर से बीड़ी जलाने वाले ही कर पाते थे पटना में। उन दिनों में पटना के सैटेलाइट टाउन से बहुत भीड़ आती और पटना का कार अफोर्ड करने वाला मिडिल क्लास फिर रात को चमगादड़ के जैसा घूमने निकलता। वो ट्रेंड इतना पॉपुलर हो गया 90s में कि दो तीन साल में ही अष्टमी के रात के दो बजे नाला रोड, डाक बंगला, स्टेशन रोड, अशोक राजपथ सब पे भयानक जाम। और पंडाल सब का भी गजब का सजावट, हर पंडाल का अपना एक अलग डिजाइन। एक और मजेदार बात होती थी पंडालों पर होने वाली अनाउंसमेंट। लगता था कि सेम आदमी हर पंडाल में जाके हार्दिक अभिनंदन करता है और करता ही रहेगा अनाउंस करता रहता, या शायद कोई रिकॉर्डेड टेप मिलता होगा, बस उसके आगे अपने समिति का नाम रिकॉर्ड कर दीजिए और लूप पे चला दीजिए। किसी किसी पंडाल में क्लोज सर्किट कैमरा के साथ टीवी रखे रहता, जिसमें सामने से गुजरने वाली भीड़ का लाइव टेलीकास्ट होता। उस टीवी में दिखने के लिए लोग परेशान रहते, वापस घूम के आते और किसी चिंपांजी की तरह हाथ पर हिलाते रहते, जैसा आजकल स्टेडियम में लोग स्क्रीन पे दिखने पे करते हैं। ए, दिखे क्या है, हमारा ही हाथ है ना, ए, हटिए ना महाराज सामने से, फोटो ना आ रहा है हमारा कैमरा में। अरे तो धक्का कहाँ लगे दे रहा है जी, एगो आप ही का फोटो खिंचाना है क्या टीवी में, हम यहाँ का मुंह तक आए हैं।
फिर कहीं कहीं किसी बदनसीब परिवार का बच्चा खो जाता, जिसका अनाउंसमेंट पंडाल वाले जब तब करते रहते। एक बच्चा जो पीला शर्ट और लाल पैंट पहने हुए है और अपना नाम बंटू बताता है, पिता का नाम पप्पा और माँ का नाम बंटू की माए, उसके माता पिता से अनुरोध है कि कृपया आकर उसको यहाँ से ले जाएँ। साउंड बॉक्स का तार नोच रहा है लड़का हट। सबसे मशहूर दुर्गा जी थी कॉरपोरेशन की और उसके सामने एक पतली सी अमरूदी गली वाली। अमरूदी गली में हर साल कोई स्पेशल मटेरियल की दुर्गा जी बनती थी। कभी खोआ की, कभी मक्खन की, एक बार तो ब्लेड का दुर्गा जी बना दिया था सब। उनको देखने के लिए उस दस फीट चौड़ी जगह में हज़ार लोग पहुँचाए रहते। भीड़ कितनों रहे भाई, घुस के दर्शन तो करना है एक बार। कॉरपोरेशन के सामने से घुसिए और डॉक्टर उत्पल कांत के क्लिनिक के सामने निकलिए। फिर रामकृष्ण मिशन आश्रम। पैदल चलते चलते कहाँ से कहाँ चले जाते थे लोग। अब बताइए, कंकड़बाग से मौर्या लोग कोई नॉर्मल दिन में पैदल चला जाएगा क्या? फिर चाट, फुचका, चाउमीन की दुकानें। आप ऑर्डर कुछ और किए थे, आ गया कुछ और। पर आप इतना भुखाए हुए हैं चल चल के कि आप डिनायल मोड में आ चुके हैं। ऊपर से ठेले वाले की मरकरी पे नाचते हुए कीड़े। अब जो मुँह में कच्च से किया है वो बड़ी इलायची था या फिर कोई, खैर, कीड़ा सब में बहुत प्रोटीन होता है, निगल लीजिए। एक बड़ी अच्छी चीज़ आ गई थी हमारी कॉलोनी में। प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी का एक ब्रांच था पास में ही। वो लोग लड़कियों को बिठाने लगे दुर्गा जी बना के। बस लग गई भीड़। हम तो लोकल थे, बस शाम को जाके वहाँ बैठ जाया करते थे। कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं। पटना के सारे अच्छे लोग आपके पास आ जाते थे असली देवी जी के दर्शन करने। किसी दोस्त ने प्रजापिता वालों से महिषासुर बनने का क्वालिफिकेशन पूछा था। पता चला कि हम लोग ओवर क्वालिफाइड थे। अब ये कुछ पर्व ही हैं जिनमें लगता है कि हमारा ये शहर नहा धोआ के सज धज के खुश हो रहा है, मुस्कुरा रहा है। उम्मीद है इस चिल्ड आउट शहर के किस्मत में ऐसी, ऐसे दिन, ऐसे त्यौहार और ऐसे पर्व और बड़े स्केल पे मनाए जाएँगे। तो आशा है आपको ये परिचय जो 90s की दुर्गा पूजा का था पसंद आया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपको इस तरह के वीडियोस और निकट भविष्य में मिलेंगे। धन्यवाद and happy Navratri to everybody.